नमस्कार साथियों, Utkarsh Engineers Classes के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं खेमेंद्र आपका बहुत ज्यादा स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप लोगों की तैयारी बहुत ही बेहतर तरीके से चल रही होगी। तो यहां पर इस वीडियो में के अंदर ये मैं एक खास इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं एसएससी जेई एग्जामिनेशन के लिए तो इस वीडियो के अंत तक आपके अंदर एक मोटिवेशन जरूर आ जाने वाला है कि हाँ, अब मेरा सिलेक्शन हो सकता है, मुझे और मेहनत करनी है और मेहनत इतनी बेहतर करनी है कि सिलेक्शन मेरा पक्का हो जाए। क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको यह बताने वाला हूं कि cpwd डिपार्टमेंट, जो डिपार्टमेंट की सबसे ज्यादा Vacancy होती है एसएससी जेई के एग्जामिनेशन में, वो डिपार्टमेंट में कितने कितने वैकेंट पोजीशंस अभी है एट प्रेजेंट। जी हां दोस्तों, एक डिपार्टमेंट की इंटरनल नोटिस हमारे पास यहां पर उपलब्ध हुआ है। उस नोटिस के आधार पे हम ये बताएंगे आप लोगों को कि कितनी Vacancy अभी प्रेजेंट में प्रेजेंट में वैकेंट है cpwd डिपार्टमेंट के अंतर्गत। ठीक है बेटा, तो ये एक नोटिस है हमारा जो कि इंटरनल इंफॉर्मेशन हमको मिली है। आ, लिखा है साफ तौर पे, the detail of vacant and in position CPWD as per the information received from the concern section officer. तो ये जो ऊपर वाला पोर्शन दिख रहा है ये तो प्रमोशन कोटा में है। मतलब प्रमोशन मतलब मान लीजिए कोई जेई एई में ट्रांसफर होने वाला है तो वो प्रमोशन कोटा का सिग्निफिकेंस यहाँ पे दे रखा है cpwd में। तो ये हमारे काम का नहीं है, जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके काम का ये नहीं है, प्रमोशन कोटा वाला लॉजिक है ये। हमारे काम की चीज क्या है? हमारे काम की चीज है ये नीचे की तरफ, ये देखिए जब हम नीचे की तरफ आते हैं यहाँ लिखा है टेक्निकल पोस्ट डीआर कोटा। ये डीआर क्या है? डायरेक्ट रिक्रूटमेंट वाला पोर्शन है। ठीक है, टेक्निकल पोस्ट डीआर कोटा के अंतर्गत जब हम इसको थोड़ा सा और अच्छे से देखते हैं तो यहाँ पे कौन-कौन से डिपार्टमेंट है और कौन-कौन सी चीजों पे हमको ध्यान देना है। तो मेजरली यहाँ पे इलेक्ट्रिकल और सिविल की सीट्स आपको पता है यहाँ पर होती है। ठीक है बेटा, इलेक्ट्रिकल और सिविल की सीट्स यहाँ पर है cpwd के अंदर। अगर मैं नंबर ऑफ पोस्ट जो कि अभी प्रेजेंट है इसमें यहाँ पे टोटल स्ट्रेंथ कितनी है उसके ऊपर बात करूं तो इलेक्ट्रिकल की 924 स्ट्रेंथ है cpwd डिपार्टमेंट के अंदर और सिविल की 2364 टोटल पोस्ट है इस डिपार्टमेंट के अंदर। उसमें अगर मैं बात करूं इन पोजीशन, मतलब इनमें से कितनी पोजीशन ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, तो इलेक्ट्रिकल की बात करें तो 583 पोस्ट ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है और सिविल के अंदर एक 1585 पोस्ट ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है। एंड अब सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि आप लोगों को बताने मैं यहां पर आया हूं कि टोटल नंबर ऑफ Vacancy कितनी खाली है, कितनी सीट्स खाली है इलेक्ट्रिकल और सिविल की cpwd डिपार्टमेंट के अंदर, वो कितनी है बेटा? इलेक्ट्रिकल की है 341 और सिविल की देखो तो यार 779 टोटल वैकेंसीज यहां पर है। तो ये नंबर को देख के हमको ये आइडिया होता है कि अब जो एसएससी जेई का एग्जामिनेशन आने वाला है, जी हां दोस्तों, अब जो एसएससी जेई का एग्जामिनेशन आने वाला है, आपका नोटिफिकेशन भी कुछ ही दिन में आपका आ जाएगा, कैलेंडर ऑलरेडी आ चुका है, उसके आपका एग्जामिनेशन होने वाला है कुछ कुछ टाइम में, उसके अंदर अगर आप तैयारी शुरू करते हैं या फिर अगर आप तैयारी कर रहे हैं उसके लिए, तो कितने अच्छे चांसेस हैं आप लोगों के सेलेक्ट होने के, because the number of vacancies are very nice, क्योंकि 800 वैकेंसीज सिविल में आप सिर्फ एक डिपार्टमेंट से उठा रहे हैं, ऐसे ही कुछ और भी डिपार्टमेंट्स हैं जो कि अलग-अलग Vacancy प्रोवाइड कराते हैं। cpwd में 341 vacancies, this is a very good number, जो कि मैं आपको बता दूं मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से कि काफी अच्छा खासा नंबर है 341 नंबर का। टोटल वैकेंसीज आज की तारीख में cpwd में कितनी है इलेक्ट्रिकल की 341, सिमिलरली सिविल की 779। तो I really hope कि अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं SSC JE एग्जामिनेशन के लिए, तो इस नंबर को देखकर आपके अंदर एक और मोटिवेशन जाग गया होगा कि हाँ यार Vacancy तो अच्छी है, अब मुझे और मेहनत करना है, अब मुझे इस 341 में आना ही आना है। चलो कोई बात नहीं, 341 में भी नहीं तो दूसरे भी तो डिपार्टमेंट है जिसके अंदर आप ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है। सिर्फ एक ही डिपार्टमेंट तो नहीं है, ये मैं सिर्फ cpwd के लिए बता रहा हूं, ये मैं ये नहीं बता रहा हूं कि सारा SSC JE में इतनी ही Vacancy है, सिर्फ एक डिपार्टमेंट में, और भी डिपार्टमेंट है, बीआरओ डिपार्टमेंट है, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं, तो उनमें ही वैकेंसीज होगी जिसके बारे में अपडेट आपको बता दी जाएगी। एसएससी के द्वारा अभी तक अपडेट नहीं आई है, ये जो इंफॉर्मेशन हम लेके आए हैं cpwd डिपार्टमेंट से लेकर आए हैं, ठीक है बेटा, तो ये बात क्लियर होनी चाहिए। तो मेरा पूरा मकसद क्या है आप लोगों को इस वीडियो के तहत बता, बताने का कि हाँ अच्छी Vacancy है, लग जाओ आज से ही तैयारी में, क्योंकि अगर आप तैयारी शुरू करते हैं और अभी से अपनी प्रिपरेशन को एक सही आकार देते हैं तो आगे जाके रिजल्ट में जब, जब रिजल्ट आएगा तो वहां पे आपका नाम आपको जरूर जरूर दिखने ही वाला है। तो अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं SSC JE के लिए, किसी भी लेवल पे आप हो, फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, सारे के सारे कोर्सेज हमारे utkarsh ऐप के ऊपर अवेलेबल हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, आप हमारे जो लेटेस्ट बैचेस चल रहे हैं उसके बारे में, उसमें एनरोल होकर अपनी पढ़ाई को एक शानदार आकार आप जरूर दे सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे अगले किसी इसी इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, धन्यवाद।